तो टॉपिक है, मुझे अब EMF निकालनी है, मुझे अब EMF निकालनी है, एक rod में, एक conducting rod है, और वो conducting rod अब rotate कर रही है, गोल घूम रही है, तो आप इस फिगर में बना लें, ये rotate कर रही है with omega, omega के साथ rotate कर रही है, अब point to be noted, magnetic lines of force इसके अंदर से pass कर रही है, magnetic lines of force, बोड के अंदर जा रही है, और ये rod उन perpendicular line को cut करता जा रही है, गोल, और जब भी वो cut करेगा, फिर आड़े ने क्या कहा था, EMF develop हो जाएगी, सही है, तो जब वो lines को perpendicular lines को cut करेगा, तो image generate हो जाएगी है, question भई है, rotating rod के अंदर EMF कितनी develop होगी, P और Q के बीच में, ये question है, अब इसके लिए कोई नया formula नहीं है मेरे पास, इसके लिए मैं एक काम करूँगा, मैं यहाँ से इस rod का एक छोटा सा element लूँगा, DX, इस element की दूरी यहाँ से क्या लूँगा, X, तो जब यह rotate करेगा, तो इसके tangential velocity क्या होगी, V is equal to R omega से, V is equal to X, omega, इस element की अलग होगी, इसकी अलग, इसकी अलग, क्योंकि X की value हर element की different है, तो tangential velocity different है, तो इस element की length DX है, इसकी velocity V है, और omega के साथ भूम रही है, तो इस small element में, small EMF क्या develop होगी, BLV का formula लगा लो, magnetic field V है, और length कितने small element की? DX है, और velocity tangential क्या है, इसकी V है, देख रहे हो, इसके along EMF आगी, small BLV, और V का formula क्या put कर सकते हैं, यहाँ पर, X omega, और total EMF निकालने के लिए, तुम इने integrate कर दो, B और omega constant है, X की integration X square by 2, और X की जगा L put करो, answer, यह note करो, जब एक rod घूमेगी, circle में, जब इसका proof आने का chance बड़ा कम है NCRT में, पर इसके उपर numerical आने का chance पूर है, only formula only, तो formula है, EMF का formula, half B omega L square, तो यह नहीं आएगा, यह NCRT के derivation में नहीं आती, पर इसके formula mentioned है, जब एक rod omega magnetic field में, तो EMF का formula क्या होगा, half B omega into L square, याद रखना यह numerical में बहुत त्वाम आएगा, important है, formula जिसके नहीं एंटर भी करनी है, ठीक है, क्या यह point clear है यहाँ तक, अब इसमें question यह भी आता है, question देखो, इसमें यह भी आ जाएगा, कि अगर मैं इससे घुमा रहा हूं, और EMF develop हो रही है, तो induced current की direction बोलो क्या होगी, induced current, flamingar right hand rule, B कैसे है, board के अंदर, thumb कैसे है, ऊपर, connector ऐसे जा रहा है, तो current कैसे होगा, Q से P, देख रहे हो, B board के अंदर, thumb ऊपर है, current यह रहा, तो induced current कहां जाएगा, Q से P, और induced current हमेशा कहां से कहां जाता है, negative से positive, तो question में कौन सा high potential पे है, P की Q, P higher पे है और Q, lower पे है, क्योंकि P positive और Q, lower है, तो समझ में आ रहा है यहां तक कि क्या logic है इसका,